नरेंद्र मोदी के खिलाफ नोबल अर्थशास्त्री Amartya Sen की टिप्पणी से बीजेपी बौखला गई है। बीजेपी के राज्यसभा सांसद Chandan Mitra ने ट्वीट करके कहा है कि अगली एनडीए सरकार को Amartya Sen से Bharat Ratna वापस ले लेना चाहिए। हम आपको बता दें कि 1999 में एनडीए सरकार ने ही Amartya Sen को Bharat Ratna से सम्मानित किया था। नरेंद्र मोदी को लेकर उन्होंने कहा था Amartya Sen ने कि वो नहीं चाहते कि नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बने, जिसके बाद अब बीजेपी के तेवर तल्ख हैं और Amartya Sen से Bharat Ratna वापस लेने की बात बीजेपी कर रही है कि जब अगली एनडीए सरकार बने तो अगली एनडीए सरकार को Amartya Sen से Bharat Ratna वापस ले लेना चाहिए। आपको बता दें, नोबेल अर्थशास्त्री Amartya Sen और Bharat Ratna भी मिला हुआ है Amartya Sen को। उन्होंने कहा था कि अल्पसंख्यकों को लेकर उनकी जो छवि है वो ठीक नहीं है। और Chandan Mitra ने जो ट्वीट किया है बीजेपी की तरफ से, Amartya Sen कहते हैं कि वो नहीं चाहते हैं कि नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बने। क्या Amartya Sen भारत के वोटर भी हैं? क्या वो मतदाता हैं भारत के? एनडीए की अगली सरकार को Bharat Ratna उनसे वापस ले लेना चाहिए। बीजेपी Amartya Sen को लेकर हमलावर। और आपको बता दें, 1999 में Bharat Ratna दिया, दिया गया था एनडीए सरकार के कार्यकाल के दौरान ही। मोदी को प्रधानमंत्री नहीं बनाने की बात करने वाले नोबेल पुरस्कार विजेता अर्थशास्त्री Amartya Sen को लेकर बीजेपी और कांग्रेस में लड़ाई चल रही है। कांग्रेस के महासचिव ने बीजेपी पर हमला किया है। शकील अहमद ने ट्वीट किया है, Amartya Sen ये नहीं चाहते कि नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बने, वो नीतीश को मोदी की तुलना में बड़ा नेता मानते हैं। कांग्रेस के महासचिव शकील अहमद, इस पाप के लिए बीजेपी उनसे Bharat Ratna छीन लेना चाहती है। क्या यह असहनशीलता की हद नहीं है? या असहनशीलता की हद, ना सहने की हद वाला जिक्र नरेंद्र मोदी ने भी किया था। आदित्य रेस्टोरेंट में जब कांग्रेस के कार्यकर्ता पहुंचे थे, उस पर भी कहीं ना कहीं व्यंग और तंज के लिहाज से ये बात अपनी रखने की कोशिश शकील अहमद ने की है कि क्या ये ना सहने की हद नहीं है, असहिष्णुता की हद नहीं है, असहनशीलता की हद नहीं है। लेकिन Amartya Sen ने क्या कहा था जिस पर अब बवाल खड़ा हो रहा है? हो सकता है कि गुजरात में अच्छा काम हुआ हो, लेकिन अल्पसंख्यकों का ख्याल नहीं रखा गया। यहां पर हमला नरेंद्र मोदी पर किया था Bharat Ratna नोबेल पुरस्कार विजेता अर्थशास्त्री Amartya Sen ने। एक भारतीय नागरिक होने के नाते वो नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री नहीं देखना चाहते, अल्पसंख्यक खुद को सुरक्षित महसूस करें, इसलिए मोदी को और काम करना चाहिए।